आज हम दोस्तों बात करने वाले हैं सौ सीसी में हीरो की तरफ से आने वाली काफ़ी शानदार माइलेज देने वाली बाइक splendor Plus के बारे में। इसमें दोस्तों अब आपको कई सारी कलर का ऑप्शन देखने को मिल सकता है, कई सारी वेरिएंट भी आपको देखने को मिलती है। तो आज हम बात करेंगे सेल्फ स्टार्ट वाली मॉडल के बारे में। इसकी हमें ऑन रोड कीमत क्या देखने को मिलेगी, कम से कम downpayment के साथ हम बात करें। इसकी दोस्तों आपको सात राज्यों में ऑन रोड कीमत क्या है, दो साल तीन साल की आपको मंथली किस्त यहाँ पर कितनी देनी पड़ेगी। गाड़ी के बारे में हम बात करेंगे। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं शानदार आपको कलर और बनावट यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ग्राफिक्स आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करवा सकते हैं। टेक्निकली आपको इसमें देखने को मिलता है 97.2 सीसी का bs6 का xsens का एफआई इंजन। अब आपको इस वाली गाड़ी में दोस्तों मोबाइल चार्जर का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। एनालॉग मीटर आपको देखने को मिलता है। पहले की तरह माइलेज की हम बात करेंगे पैंसठ के एमपीएल तक के करीब आपको दोस्तों इसमें माइलेज यहाँ पर देखने को मिलती है। फिर भी यहाँ पर माइनर बदलाव हो सकते हैं। गाड़ी आप कैसे चलाते हैं, सड़क कैसी है, कई सारी दोस्तों बातें यहाँ पर मैटर करती है। सेल्फ स्टार्ट की आपको नई एक शोरूम कीमत यहाँ पर देखने को मिलेगी अड़सठ हजार नौ सौ पंचानवे रुपए। रजिस्ट्रेशन और भी खर्चे आपको देने पड़ेंगे सात हजार सात सौ रुपए। पांच साल के insurance के आपको लग जाएंगे पांच हजार तीन सौ रुपए। इसे दोस्तों आप एक साल की भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो सारी कीमत जोड़ने के बाद ऑन रोड कीमत की हम बात करेंगे, जिस कीमत में आप गाड़ी को घर लेकर जाते हैं वो आपको पड़ेगी सेल्फ स्टार्ट की बिरासी हजार रुपए से लेकर पचासी हजार दो सौ रुपए तक के बीच। अभी आपको यही कीमत देखने को मिलेगी, आगे बदला होती है मैं आपको बताऊंगा, तो आप सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। downpayment की हम बात करेंगे, कम से कम में भी अगर आप करते हैं इक्कीस हजार रुपए तक की downpayment तो आपको लोन अमाउंट यहाँ पर लेना पड़ेगा इकसठ हजार रुपए का। Finance कंपनी की इंटरेस्ट रेट अगर रहेगी ग्यारह परसेंट तो दो साल के लिए हर महीने किस्त आपकी बनेगी दो हजार आठ सौ रुपए। ढाई साल के लिए हर महीने किस्त आपकी बनेगी दो हजार तीन सौ रुपए। तीन साल की अगर आप emi बनवाते हैं तो आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बनेगी दो हजार रुपए तक की। अगर दोस्तों आप अपने downpayment अमाउंट को बढ़ाना चाहते हैं तो अगर अगर आप करते हैं चालीस हजार रुपए तक की downpayment तो आपको लोन अमाउंट यहाँ पर लेना पड़ेगा बयालीस हजार रुपए का। ग्यारह परसेंट अगर है कि finance कंपनी की इंटरेस्ट की रेट तो दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी एक हजार नौ सौ रुपए। ढाई साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी एक हजार छह सौ रुपए। तीन साल की हम बात करेंगे हर महीने आपको देने पड़ेंगे एक हजार तीन सौ अठहत्तर रुपए। तो दोस्तों आप यहाँ पर दोनों में से कोई भी downpayment plan यहाँ पर ले सकते हैं। मिनिमम downpayment की हम बात करेंगे splendor Plus के लिए दोस्तों आप कम से कम आप नौ हजार रुपए तक की भी आप downpayment कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि दोस्तों उतनी downpayment करने के बाद आपकी emi बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है। लेकिन दोस्तों आपके पास बजट कम है तो आप दोस्तों उतने भी आप downpayment करके आप गाड़ी को घर लेकर जा सकते हैं। छत्तीसगढ़ की हम बात करेंगे, वहां पर आपको ऑन रोड कीमत देखने को मिलेगी अस्सी हजार चार सौ रुपए। एमपी में आपको देखने को मिलेगी इक्यासी हजार रुपए। बिहार में आपको देखने को मिल सकती है बिरासी हजार एक सौ बयालीस रुपए। झारखंड में आपको देखने को मिलेगी अठहत्तर हजार रुपए करीब। उड़ीसा की हम बात करेंगे इक्यासी हजार रुपए करीब आपको देखने को मिलेगी। वेस्ट बंगाल में रहेगी बिरासी हजार तीन सौ रुपए। राजस्थान में आपको देखने को मिल सकती है अस्सी हजार दो सौ सत्तासी रुपए। ये सभी दोस्तों आपको ऑन रोड कीमत बताई जा रही है splendor Plus की सेल्फ स्टार्ट वाली वेरिएंट के बारे में। इसमें दोस्तों आपको सत्रह सौ से लेकर पच्चीस सौ रुपए तक अंतर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों हमने यहाँ पर शामिल नहीं किए हैं कोई भी एक्सेसरीज के चार्ज और साथ ही हेलमेट के चार्ज। अगर आप एक्सेसरीज लगवाते हैं, हेलमेट लेते हैं तो आपको दोस्तों यहाँ पर जो है इतने रुपए का अंतर आपको देखने को मिलेगा और आपको उतनी कीमत आपको ऑन रोड कीमत में यहाँ पर जोड़नी पड़ेगी। अगर आप रहते हैं इन राज्य के अलावा कहीं और तो आप दोस्तों इसके हिसाब से अपनी बजट को बना सकते हैं। अपने सवाल आप comment करिएगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को। इसे देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।